हेलो गाईज आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है आज हम शिक्षा निदेशाले द्वारा दी जाने वाली आंकलन कारेपत्रक नमबर फाइफ करेंगे जो की क्लास सेविंथ की है और सब्जेक्ट है सामाजिक विज्ञान ये वरक्षिट 21st October 2021 की है तो आज ये इसका अंसर हो जाएगा कोशिन नमबर सेकंड उत्रा दिकारी के लिए मुगलों ने किस परंपरा का प्रयोग किया उत्रा दिकारी के लिए कि जो है वो किसे दिया जाए इसके लिए जो मुगलों ने उन्होंने किस परंपरा का प्रयोग किया सहदा याद का तो अंसर भी इ एमाँ उसके अफगान समर्थकों को हराया था तो C पार्ट इसका अंसर हो जाएगा Q4 पंद्रा सो सताइस में बाबर ने राणा सांगा राजपुत राजाओं और उनके समर्थकों को डैश में हराया था तो कहां हराया था? खानवा में इसका अंसर हो जाएगा C खानवा इसका अंसर हो जाएगा अब देखते हैं नेक्स कोशन में क्या कहा गया है? देखो कोशन नमबर फिप देखिए राजप सिधान्त में परिवर्तन कर सुल्तान की जगह बाजशा की पद्वी किसे ली? किसने ली थी? हमने ये पड़ा है ना राजप सिधान्त में परिवर्तन कर सुल्तान की जगह बाजशा की पद्वी किसने ली थी? बाबर ने तो अंसर हो जाएगा A यहां पर करेक्ट नेक्स देखे कोशन नमबर 6 में क्या कहा गया है? हुमायू का मकबरा कहां बना हुआ है? तो ये दिल्ली में ही बना हुआ है अंसर क्या हो जाएगा? इसका D कोशन नमबर 7 देखे डैश ने हुमायू को दो बार हराया एक तो 1549 में चोसा में तथा 1540 कन्नोज में और उसे इरान भागने के लिए मजबूर कर दिया तो 7 का अंसर क्या हो जाएगा? शेर खाने क्या किया था? हुमायू को दो बार हराया था अब देखते हैं कोशन नमबर 8 क्या कहा गया? तुझके बाबरी डैश द्वारा डैश भाशा में लिखे गए तुझके बाबरी किस ने लिखी है? बाबर ने लिखे है और तुरकी लैंवेज में तो B यहाँ पे इसका अंसर हो जाएगा कि तुझके बाबरी बाबर द्वारा तुरकी भाशा में लिखी गई है अब देखते हैं कोशन नमबर 9 देखो question number 9 में क्या कहा गया है question number 9 में क्या कहा गया grand trunk road dash द्वारा बनाई गई है तो grand trunk road शेशा सूरी द्वारा बनाई गई है ठीक है तो answer C यहाँ पर correct हो जाएगा question number 10 देखते हैं jest अधिकार के संबंद में क्या सत्य है तो jest अधिकार क्या था और please मेरे चैनल को like कीजिए subscribe कीजिए और share कीजिए thank you